वनडे क्रिकेट में भारतीय टीम जिस तरह का प्रदर्शन कर रही है, उसे देखते हुए माना जा रहा है कि इस बार अक्टूबर नवंबर में होने वाले 50 ओवर के वर्ल्ड कप में भारतीय टीम विश्व चैंपियन बन सकती है। आखिरी बार साल 2011 में महेंद्र सिंह धोनी के कप्तानी में भारतीय टीम विश्व चैंपियन बनी थी। पिछली दो वनडे सीरीज में भारतीय टीम ने जिस तरह का प्रदर्शन किया है, उसे देखने के बाद ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, दक्षिण अफ्रीका, न्यूजीलैंड और पाकिस्तान जैसी टीमें भी मान रही हैं कि इस बार वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के सामने टिक पाना आसान नहीं होगा। जी हां, आपको बता दें कि हाल ही में बांग्लादेश और श्रीलंका के खिलाफ भारतीय टीम का शानदार प्रदर्शन रहा है। टीम इंडिया के लिए अच्छी बात यह है कि बिल्कुल महेंद्र सिंह धोनी जैसा विश्व चैंपियन विकेट कीपर बल्लेबाज मिल चुका है। दरअसल हम बात कर रहे हैं विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन की। बांग्लादेश के खिलाफ वनडे सीरीज में दोहरा शतक लगाने वाले ईशान किशन को महेंद्र सिंह धोनी से भी बेहतर विकेट कीपर बल्लेबाज बताया जा रहा है। दरअसल महेंद्र सिंह धोनी के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास के बाद टीम इंडिया को उनकी कमी बहुत खल रही है, लेकिन अब भारतीय टीम को ईशान किशन के रूप में दूसरा महेंद्र सिंह धोनी मिल चुका है। अब कल यानी 18 जनवरी से भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन-तीन मैचों की वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज खेली जाएगी। मौजूदा समय में भारतीय बल्लेबाजों की दमदार बल्लेबाजी देखने के बाद न्यूजीलैंड की टीम वनडे सीरीज के साथ-साथ टी ट्वेंटी सीरीज में भी अपनी हार लगभग तय मान चुकी है। जी हां, आपको बता दें कि भारतीय टीम में चार ऐसे दिग्गज बल्लेबाज हैं जो मैदान पर टिक गए तो अकेले ही न्यूजीलैंड की पूरी टीम पर भारी पड़ सकते हैं। बांग्लादेश के खिलाफ वनडे सीरीज के दौरान दोहरा शतक लगाने वाले ईशान किशन न्यूजीलैंड के खिलाफ भी दोहरा शतक लगा दे तो इसमें हैरानी वाली बात नहीं होगी। इसके अलावा रोहित शर्मा, विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव भी जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो टीम इंडिया के मुकाबले न्यूजीलैंड की टीम काफी कमजोर नजर आ रही है।